हे एवरीवन, स्वागत करता हूं आप सबका एक बार फिर से बिहार बोर्ड के number one channel Bihar board study पे। जी हाँ दोस्तों, यानी आज के क्लास में हम लोग history के most VVI objective and subjective question को कवर करेंगे। जैसे कि आप लोगों का एग्जाम एक फरवरी से स्टार्ट होना है, काफी बच्चों का डिमांड था कि सर हम लोग का ऑब्जेक्टिव जो है पूरी तरह से यानी कंप्लीट हो गया, पूरी तरह से सिलेबस भी हम लोग का जो है क्लियर हो गया, बट सब्जेक्टिव की तैयारी नहीं हो पाई है। तो डियर स्टूडेंट, ये आपके डिमांड पे ये वीडियो हम लोग बना रहे हैं, आपको आप तक यानी प्रोवाइड कर रहे हैं, क्योंकि इसमें जो है सभी गैस क्वेश्चन आपको जितने सारे सब्जेक्टिव का क्वेश्चन देने जा रहे हैं ये सभी गैस क्वेश्चन है, और आप कॉपी और कलम के साथ बैठिए और इसको अच्छी तरीके से आप लोग नोट कर लीजिए। अगर आपको मालूम है तो दो तीन बार अच्छे से आप लोग रीडिंग कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का यानी Vvi Subjective प्रश्नों को कवर करेंगे, उसके बाद जो हम लोग यानी सब्जेक्टिव प्रश्नों को कवर करेंगे, ठीक है। तो देखिए ये जो है आपका यानी 2023 के एग्जाम के लिए, जैसे कि एक तारीख से आपका एग्जाम है, ठीक है, चार फरवरी को आपका जो है history का एग्जाम हो, उसके लिए जो हम लोग यानी स्पेशल तैयार किए हैं। देखिए आपके लिए इतना स्ट्रगल करके हम बनाए हैं, तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने अपने दोस्तों के ग्रुप वगैरह में आप लोग को शेयर कर देना है। और फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है कि वन के इस वीडियो में लाइक होना चाहिए, लगभग वन के, ठीक है। तो चलिए अगर शुरू करते हैं, उससे पहले जो बच्चे नए हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके साथ में अपने दोस्तों को एक बार जम करके शेयर कर देंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे जैसे देख पा रहे हैं आप लोग, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल असनागर के अवशेष जो है कहां से प्राप्त हुए थे, ठीक है। ये क्वेश्चन रिपीटेड है, बहुत ईयर बार यानी बहुत बार पूछा गया है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए ये सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल असनागर के अवशेष जो प्राप्त हुए थे वो कहां से यानी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए थे। अन्नागर या असनागर, असनागर ये जो है मोहनजोदड़ो से ही प्राप्त हुए थे। चलिए आगे देखेंगे दूसरा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? तो बताइए हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर की अगर बात करें तो वो था कौन सा, यानी मोहनजोदड़ो था। क्या था? मोहनजोदड़ो। इसका खोज यानी 1922 में किया गया था और किसके द्वारा? राखालदास बनर्जी के द्वारा है। मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है? यानी मृतकों का टीला होता है। क्वेश्चन देखेंगे प्रयाग प्रशासित की रचना यानी किसने की थी? तो देखिए प्रयाग प्रशासित की रचना जो है हरिसेन के द्वारा किया गया था, तो इसका आंसर हरिसेन राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय इतिहास का कौन सा काल यानी स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो भारतीय इतिहास का कौन सा काल जो है स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो कौन सा काल था? यानी गुप्त काल था। कौन सा काल? गुप्त काल। तो इसका आंसर आपका ऑप्शन आपका भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, गुप्त काल will be the right answer हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे, कनिष्क का राजारोहण यानी कब हुआ था? तो कनिष्क का राजारोहण डियर स्टूडेंट आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए, 2014 के एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। तो कनिष्क का राजारोहण अठहत्तर ईस्वी को हुआ था, तो इसका आंसर आपका अठहत्तर ईस्वी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे, भारत महाभारत का युद्ध यानी कितने दिन तक चला था? चलिए बताइए महाभारत का युद्ध जो है कितने दिन तक चला था? ये दो हजार ग्यारह के एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं और ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए महाभारत का युद्ध यानी अठारह दिन तक चला था और कहां पे यानी कुरुक्षेत्र के मैदान में चला था, जिसमें कौरव एंड पांडव के बीच यानी लड़ाई हुई थी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे सेवन नंबर क्वेश्चन, त्रिपिटक साहित्य जो है संबंधित है यानी किससे? दो हजार अठारह के एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, तो बताना आपको। देखिए त्रिपिटक जो है ये किससे, कौन सा धर्म से संबंधित है? त्रिपिटक जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, तो आपका आंसर यानी क्या हो जाएगा, यानी बौद्ध धर्म यानी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखेंगे आपके स्क्रीन पे, क्या कहलाता है, क्या स्तूप का संबंध जो है किस धर्म से है? बताइए स्तूप का संबंध जो है किस धर्म से है? ये आपका यानी दो हजार उन्नीस के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो स्तूप का संबंध जो है यानी आपका क्या हो जाएगा, यानी बौद्ध धर्म से हो जाएगा, तो इसका आंसर आपका बौद्ध धर्म राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, महावीर ने महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा था? तो डियर स्टूडेंट आप लोगों को पता होगा महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में जो है नया सिद्धांत यानी ब्रह्माचार्य जोड़ा है। कौन सा आचार्य जोड़ा है? ब्रह्माचार्य। तो इसका आंसर आपका ब्रह्माचार्य राइट आंसर हो जाएंगे। दस नंबर क्वेश्चन, अल्बेरूनी किसके साथ भारत आया था? बताइए। देखिए अल्बेरूनी जो भारत आए थे मोहम्मद गजनी के साथ आए थे। किसके साथ आए थे? मोहम्मद गजनी के साथ। तो इसका आंसर आपका यानी मोहम्मद गजनी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखेंगे, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? बताइए हड़प्पा जो है, हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सॉरी हड़प्पा किस नदी के किनारे है, ये आपको बताना है। दो हजार सोलह का एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए। तो हड़प्पा सभ्यता की बात नहीं कर रहा, हड़प्पा की बात कर रहा, हड़प्पा जगह का। तो हड़प्पा का जो है मतलब ये रावी नदी के किनारे, अगर वहीं अगर हड़प्पा सभ्यता पूछता तो आपको यानी सिंधु नदी के किनारे आपको देता होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखेंगे, लोथल स्थित जो है कहाँ पे स्थित है? तो लोथल के बारे में आप लोग को बताना है, लोथल कहाँ पे स्थित है? गुजरात में, पश्चिम बंगाल में, राजस्थान में, पंजाब में। तो दो लोकल लोथल जो है आपको पता होगा कहाँ पे, यानी गुजरात में स्थित है। तो इसका आंसर आपका यानी गुजरात बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत जो है किसने की थी? देखिए प्राचीन भारत में धम्म की शुरुआत जो किया गया था यानी किसके द्वारा, यानी अशोक के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? अशोक के द्वारा। तो इसका आंसर आपका अशोक बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे। और सबसे पहले यानी पृष्ठ अशोक का स्तंभ को यानी कौन पढ़ा था, यानी प्रिस्टेले ने पढ़े थे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखेंगे, भारत का नेपोलियन के शासक को कहा जाता है। चलिए जल्दी बताइए। देखिए भारत का नेपोलियन के शासक को कहा जाता है, ये तो आप लोगों को पता होगा, समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसको? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, महाभारत का महा यानी महाभारत किसने लिखा है? तो देखिए डियर स्टूडेंट आप लोगों को पता है महाभारत का लेखक जो है कौन है, यानी वेद व्यास है। तो इसका आंसर आपका वेद व्यास बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। और महाभारत किस भाषा का शब्द है? संस्कृत भाषा का शब्द है। रामायण का लेखक वाल्मीकि है, मनुस्मृति का मनु, और अर्थशास्त्र के लेखक जो है कौटिल्य है। क्वेश्चन देखेंगे सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? अभी आपको जस्ट बताया कि अर्थशास्त्र के लेखक चाहे कौटिल्य रहेंगे, विष्णुगुप्त रहेंगे या चाणक्य रहेंगे, इसी का आंसर आपका जो है बिल्कुल वही होंगे, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे सेवेंटी नंबर क्वेश्चन, चौथी बौद्ध संगीति किस शासक के काल में हुई थी? देखिए चौथी बौद्ध संगीति जो है ये किस शासक के काल में हुआ था? तो बिल्कुल डेफिनेटली आप लोगों को पता होगा चौथी बौद्ध संगीत जो है यानी कनिष्क के काल में हुआ था, और कहाँ पे, यानी श्रीनगर में। चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे एट्टी नंबर क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना यानी किसने किया था? देखिए विजयनगर के साम्राज्य की स्थापना जो है तेरह सौ छत्तीस को किया था, किसके द्वारा? हरिहर एंड बुक्का के द्वारा यानी किया गया था। तो इसका आंसर आपका हरिहर एंड बुक्का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखेंगे, सिद्धू कन्हू ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? देखिए सिद्धू कन्हू ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो बिल्कुल आपको पता है सिद्धू एंड विद्रोह ने जो है संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो इसका आंसर आपका यानी संथाल विद्रोह बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपके स्क्रीन पे, अवध में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व यानी किसने किया था? बताइए अवध में जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व जो है किसने किया था? तो बिल्कुल आपको पता है अवध से जो है बेगम हजरत महल थे, और लखनऊ से कौन भी है? बेगम हजरत महल। तो इसका आंसर आपका सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे ट्वेंटी वन, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह यानी आरंभ जो है यानी कब हुए थे? देखिए अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है आरंभ जो हुआ था बिल्कुल आपको पता है दस मई को आरंभ हुए थे। कब हुए थे? यानी दस मई को आरंभ हुए थे। तो इसका आंसर आपका यानी दस मई हो जाएंगे। और होने का था डेट कितना, यानी इकतीस मई का होने का था, लेकिन जो है ये जगह जगह पर कब हो गया था, यानी दस मई को ही जो है शुरू हो गया था, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे ट्वेंटी टू, वैभगत का सिद्धांत किससे संबंधित है? बताइए, जिसको वैभगत या चाहे उसको हड़प नीति कहेंगे, तो हड़प नीति का जो संबंध जो किससे था, यानी डलहौजी से था। तो इसका आंसर आपका यानी डलहौजी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है।
चलिए आपके स्क्रीन पे 23 गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? बताइए गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण जो है कब हुआ था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 को हुआ था, तो इसका आंसर आपका 1911 राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पे 24, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? बताइए भारत में रेलवे की शुरुआत जो है कब हुआ था? सत्रह सौ तिरपन, सत्रह उन्नीस सौ तिहत्तर, अठारह सौ तिरपन। देखिए भारत में रेलवे की शुरुआत जो है कब हुआ था? अठारह सौ तिरपन को हुआ था और कहाँ से? मुंबई से लेकर थान तक चला गया था। कितना किलोमीटर तक? यानी चौंतीस किलोमीटर तक, ये आप लोगों को बिल्कुल पता होगा। ठीक है, क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे ट्वेंटी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना यानी कब हुआ था? देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना की अगर बात करें तो ये जो है सोलह सौ ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? यानी सोलह सौ ईस्वी में राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे 26 यानी दिल्ली चलो का नारा यानी किसने दिया था? तो मेरे डियर स्टूडेंट आप लोग को बताना है दिल्ली चलो का नारा जो है किसके द्वारा दिया गया था? सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू। तो ये जो दिया गया था यानी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था, तो इसका आंसर आपका सुभाष चंद्र बोस राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे twenty seven number question, Bharat छोड़ो आंदोलन यानी किस वर्ष हुआ था? देखिए भारत छोड़ो आंदोलन आप लोगों को पता है महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलाया गया था और ये उन्नीस सौ बयालीस को चलाया था। ठीक है, तो इसका आंसर आपका उन्नीस सौ बयालीस राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 आपके स्क्रीन पे, भारत राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना यानी कब हुआ था? देखिए बताइए आप लोगों को भारत राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की स्थापना जो है ये कब हुआ था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता होगा अठारह सौ पचासी में भारत राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुआ था। ठीक है, तो इसका आंसर आपका बिल्कुल बी राइट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, फ्रंटियर या सीमांत गांधी किसे कहा जाता है? देखिए सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो बिल्कुल आपको पता होगा खान अब्दुल गफ्फार खान को जो है सीमांत गांधी के नाम से जाने जाते हैं। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर थर्टी नंबर क्वेश्चन, लिंग ने प्रत्यक्ष यानी कार्यवाही दिवस यानी मनाने का ऐलान की घोषणा यानी कब किया था? तो ये आप लोग को बताना है, जो घोषणा जो किया गया था यानी सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस को किया गया था। ठीक है, यहाँ ऑप्शन में आपका सोलह अगस्त उन्नीस सौ छियालीस राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, सिंधु घाटी सभ्यता में सभ्यता को यानी किस श्रेणी के अंतर्गत रखा जाता है? देखिए सिंधु घाटी सभ्यता को किस श्रेणी में रखा है? ऐतिहासिक काल में, अर्ध ऐतिहासिक काल में, पूर्व ऐतिहासिक काल में, इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर आप लोग जरूर बताइए। क्वेश्चन थर्टी टू, सिंधु घाटी के निवासी को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो मेरे डियर स्टूडेंट आप लोगों को पता होगा लोहा का जो है सिंधु घाटी सभ्यता को नहीं था ज्ञान। ठीक है, क्वेश्चन देखेंगे थर्टी थ्री, कालीबंगान जो स्थित है ये कहाँ पे स्थित है? बताइए। कालीबंगान के बारे में आप लोगों को कई बार बताएं कि कालीबंगान जो है राजस्थान में स्थित है और लोथल जो है कहाँ पे यानी गुजरात में स्थित है। चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे थर्टी फोर, गुलबदन बेगम ने किसके आग्रह पर हुमायूं नामा लिखा था? तो अकबर, हुमायूं, बाबर। तो ये जो आपको बिल्कुल पता होगा अकबर के कहने पर जो है हुमायूं नामा लिखा था, कौन यानी गुलबदन बेगम। चलिए क्वेश्चन देखेंगे थर्टी फाइव, बादशाहनामा किसने लिखा था? तो बिल्कुल बादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी हो जाएगा, यानी बादशाहनामा के लेखक जो है कौन है? अब्दुल हमीद लाहौरी, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन देखेंगे थर्टी सिक्स, निजामुद्दीन औलिया किस दरगाह से, मतलब औलिया की दरगाह कहाँ पे है? निजामुद्दीन औलिया का आपको पता है ये चिश्ती सिलसिला से संबंधित है, लेकिन ये इसका दरगाह जो है कहाँ पे यानी दिल्ली में है। निजामुद्दीन औलिया का मतलब दरगाह कहाँ पे यानी दिल्ली में। अगर आपको पूछा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह तो आप लोग को डेफिनेटली पता होगा यानी कहाँ पे, अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह। ठीक है, चलिए क्वेश्चन आगे देखेंगे थर्टी सेवन देखेंगे, मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है? तो देखिए मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज जो है किसे कहेंगे? मार्क पोलो को कहेंगे। कौन को कहेंगे? मार्क पोलो, बिल्कुल इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे थर्टी एट, जैसे घोंसले को पक्षी छोड़ता है उसी तरह यानी किस यात्रा को यात्री जाने हेतु अपने घर छोड़ता है। तो वो जो थे यानी कौन थे? इब्न बतूता, बिल्कुल इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 39, इब्न बतूता किस सुल्तान के शासनकाल में भारत आया था? तो देखिए इब्न बतूता जो आए थे यानी किसके काल में आए थे? तो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आए थे। किसके काल में आए थे? मोहम्मद बिन तुगलक। इसका आंसर आपका राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके स्क्रीन पर 40 नंबर क्वेश्चन, महात्मा गांधी का जन्म यानी कब हुआ था? तो बताइए महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर, 2 अक्टूबर अठारह सौ छियासठ, 2 अक्टूबर अठारह सौ नवासी या 2 अक्टूबर अठारह सौ सत्तर। तो बिल्कुल आपको बताया 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर को महात्मा गांधी का जन्म हुआ था। क्वेश्चन देखेंगे आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर 41, द्वितीय विश्व युद्ध यानी किस वर्ष यानी आरंभ हुआ था? ठीक है, द्वितीय युद्ध जो है किस वर्ष यानी आरंभ हुआ था? तो बिल्कुल आप लोगों को पता है द्वितीय युद्ध जो है उन्नीस सौ उनचालीस को आरंभ हुआ था और ये कब तक चला था? यानी 1945 तक चला था, ठीक है। तो ये तो आप लोगों को बिल्कुल बहुत ही बढ़िया आप लोगों को सभी बच्चों को पता होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 42, कांग्रेस की स्थापना यानी कब हुआ था? तो ये भी क्वेश्चन आपको हम बताएं कि कांग्रेस का स्थापना अठारह सौ पचासी में और 1980 में भारतीय जनता पार्टी का स्थापना, जनता पार्टी का स्थापना 1977 में, मुस्लिम लीग का स्थापना 1906 में। तो ये सारा चीजें आपको यानी याद रखना है, ठीक है, क्योंकि एक तो आपको 100% पूछे ही जाएंगे। क्वेश्चन देखेंगे 43, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से यानी वापस कब आया था? देखिए सबसे पहले आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जानना है महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका गए थे कब, सबसे पहले आप लोग इसको जानना है। तो ये गए थे जो यानी अठारह सौ तिरपन को गए थे, तिरानबे को गए थे और आए थे यानी 1915 को आया था। तो इसका आंसर आपका 1915 राइट आंसर हो जाएंगे। 44, महात्मा गांधी ने पहला सत्याग्रह कब और कहां आरंभ किया था? देखिए महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह ये जो है ये अपना चंपारण, अपना बिहार के चंपारण जिला से 1917 में स्टार्ट किया था, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों का ए राइट आंसर हो जाएंगे। क्वेश्चन 45, करो या मरो का नारा किसने दिया था? देखिए करो या मरो का नारा जो है यानी महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था, तो इसका आंसर आपका महात्मा गांधी राइट आंसर हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 46, यूरोप का समुद्रगुप्त यानी कौन था? बताइए यूरोप का समुद्रगुप्त यानी किसे कहा जाता है? तो यूरोप का समुद्रगुप्त जो है नेपोलियन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? नेपोलियन, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएंगे। 47, किसके अभिलेख में भूमि अनुदान का उल्लेख मिलता है? भूमि अनुदान का जो है उल्लेख मिलता है यानी किसके अभिलेख में? तो देखिए ये जो है प्रभावती गुप्त के अभिलेख से मिला है, तो इसका आंसर आपका प्रभावती गुप्त राइट आंसर हो जाएंगे। 48 देखेंगे आपके स्क्रीन पे, महाभारत की रचना यानी किस भाषा में हुई है? तो महाभारत की रचना आप लोगों को पता है महाभारत का लेखक कौन है? वेदव्यास है, और इसकी जो है संस्कृत भाषा में हुई है। इसका रचना किस भाषा में हुआ है? संस्कृत भाषा यानी राइट आंसर हो जाएंगे। 49 आपके स्क्रीन पे, मनुस्मृति में कितने प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है? तो मनुस्मृति में आप लोगों को पता है 8 प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया और आठों प्रकार का नाम आप लोगों को कमेंट करके सभी बच्चों को बताइए, बताना है, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे 50 नंबर क्वेश्चन, महाभारत में कितने पर्व का उल्लेख है, मतलब प्रकार के विवाह का उल्लेख है महाभारत में? देखिए महाभारत में भी 8 प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है, ये भी आप लोगों को बताओ, कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। तो डियर स्टूडेंट ये जो था आप लोग का हम बताए थे कि 50 आप लोग का जो है बिल्कुल यानी गैस क्वेश्चन था जो आप लोग को हम प्रोवाइड किए हैं। अब हम लोग चलते हैं सब्जेक्टिव की ओर, ये भी आपका यानी सभी गैस क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट है आज का आपका यानी क्वेश्चन जितने सारे सब्जेक्टिव का है। तो आगे देखेंगे ये आपका स्क्रीन पे क्वेश्चन क्या कहलाता है कि मतलब महाभारत यानी मैं वर्णित विवाह का, विवाह का उल्लेख करना है आपको, यानी महाभारत में वर्णित विवाह का उल्लेख करना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन यहाँ आप देख लीजिएगा, इस क्वेश्चन में क्या दिखा रहा है, किसके अभिलेख में भूमि, भूमि अनुदान का उल्लेख मिलता है, आप लोगों को इसका आंसर बताना था, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल किसके, यानी किसके अभिलेख में भूमि दान का उल्लेख मिलता है, ये तो आपको बता दिए प्रभावती गुप्ता।
गुप्त का था, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे तो आप लोगों का ये तो ऑब्जेक्टिव यानी क्लियर हो गया। अब देखते हैं हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन की ओर। तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट और काफी वीवीआई क्वेश्चन है। आप लोग से मेरी रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग नोट कर लेंगे तो बेहतर रहेगा। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे है, महाभारत में वर्णित विवाह के प्रकारों का उल्लेख करें। देखिए महाभारत में आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख था। तो पहला आपको बता दिए थे क्या था, यानी बड़ा विवाह था। दूसरा था प्रजापति विवाह, प्रेम विवाह यानी आसुर विवाह, देव विवाह, गंधर्व विवाह, उसके बाद आपका यानी राक्षस, आठवां में था आपका यानी पिशाच विवाह। तो ये आठों प्रकार का विवाह का नाम आपको रट लेना अच्छी तरीके से, ठीक है। चलिए बात करते हैं अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो, त्रिपिटक जो है यानी क्या है बताइए। क्वेश्चन नंबर दो है क्या, त्रिपिटक जो है क्या है। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, यानी त्रिपिटक यानी पीटक हो गया, पीटक पीटक है, सुत्तपीटक, विनय पीटक एवं अभिधम्म पीटक, ये तीनों मिलकर के क्या हो गया यानी त्रिपिटक हो गए। इसलिए इन्हें यानी त्रिपिटक के नाम से पुकारा जाता है। यानी तीन पिटक है और उसका नाम जो है तीन पिटक इसलिए पड़ा क्योंकि तीन है तो इसलिए उसका नाम जो है तीन पिटक से कहा जाता है। गौतम बुद्ध का गया में निर्वाण प्राप्त करने के बाद इनकी रचना की गई थी, यानी गौतम बुद्ध जैसे निर्वाण प्राप्त किया था तब इसकी रचना हुआ था। उसके बाद देखेंगे हम लोग सुत्तपिटक में महात्मा बुद्ध के उपदेशों के संकलित किया गया है, यानी किसमें, सुत्तपिटक में जो है महात्मा बुद्ध के उपदेश संकलित किया गया था। और विनय पिटक में बौद्ध संघ का नियमों का उल्लेख किया गया और अभिधम्म पिटक में बौद्ध दर्शन का। तो ये तीनों जो है आपका यानी डिवाइडेड है, ठीक है। आप लोग अच्छे से इसको नोट कर लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन तीसरा, इतिहास लेखन में अभिलेख का क्या महत्व है बताइए। देखिए इतिहास लेखन में जो है अभिलेख का महत्वपूर्ण है, इसमें जो है महत्व है, इसीलिए क्योंकि अभिलेख से तात्पर्य पाषाण या धातु या मिट्टी के बर्तनों आदि में खुदे हुए लेख मतलब लेख विलेखों से तात्कालिक राजनीतिक उस टाइम के जो आप उस टाइम के लोग कैसे रहते थे, किस तरह का राजनीतिक जीवन था, सामाजिक कैसा था, आर्थिक कैसा था, सारा चीजें जो है हमें यानी किससे मालूम मिलता है, अभिलेख से, ठीक है। तो अभिलेख से हमें इन सभी चीजों की जानकारी यानी मिल जाती है, आर्थिक जीवन जीवन की जानकारी हमें मिल जाती है। अशोक के अभिलेख के द्वारा यानी उसके धर्म प्रचार प्रसार के उपाय, प्रशासन, मानवीय पहलू आदि के विषय में सहज जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो इतिहास लेखन में अभिलेख की महत्व इस भी स्पष्ट हो जाती है। क्या मात्र अभिलेख ही मतलब जो है आधार पर यानी भंडारण महोदय ने अशोक का इतिहास लिखने का सफल प्रयत्न किया था। बताइए अभिलेख के द्वारा ही जो है ये सफल है। क्वेश्चन देखेंगे four number four number question, Sindhu घाटी नगर योजना का चार विशेषता बताइए। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में जो है वो क्या नगरीय सभ्यता था। सिंधु घाटी सभ्यता सबसे पहले आपको जानना है ये नगरीय सभ्यता है और ये जो है मतलब योजना, भवन निर्माण, कला प्रसिद्ध थे। यहाँ के जो है नगर योजना, भवन निर्माण, कला के लिए प्रसिद्ध है। सभी बड़े नगर एक सुरक्षित योजना के आधार पर बने थे। नगरों का अपना दुर्ग था उस जिसमें यानी शाक वर्ग के लोग रहते थे। प्रत्येक नगर नदी के किनारे बसा हुआ था तथा इसमें बड़े पैमा, पैमाने पर यानी पकाई गई ईंटों का यानी प्रयोग किया जाता था। खुदाई में प्राप्त भग्नावशेषों से यानी नगर नियोजन योजना की यानी विशेषताएं सामने आती है। तो ये था आपका यानी फोर नंबर क्वेश्चन, इसको भी अच्छे से नोट कर लीजिएगा। अब बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर, कार्बन चौदह विधि से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए कार्बन चौदह विधि यानी किसी भी वस्तु में जो है यानी जीवित में जो है यानी कार्बन बारह एवं कार्बन चौदह की मात्रा, यानी देखिए तिथि निर्धारण करने की वैज्ञानिक विधि को कार्बन चौदह विधि कहा जाता है, लेकिन लेकिन आपको पता होना चाहिए किसी भी जीवित वस्तु में कार्बन बारह एवं कार्बन चौदह की मात्रा जो है समान मात्रा में पाया जाता है। मृत्यु के जैसा यानी जैसे मृत्यु हो जाता है उसका यानी विनाश हो जाता है तो सी बारह जो तो उसका तो यानी जैसे का तैसे ही रह जाता है, स्थिर रहता है, लेकिन सी चौदह जो है उसका नियंत्रण यानी घटते जा रहा है, यानी छह होने लगता है। और इस कार्बन अर्ध आयु काल क्या होता है, पचपन अड़सठ प्लस नब्बे वर्ष, यानी अर्थात इतने वर्षों में इस पदार्थ में सी चौदह की मात्रा आधी रह जाती है और इस प्रकार वस्तु के यानी काल की गणना की जाती है। जिस पदार्थ में सी चौदह की मात्रा जितनी कम होती है वह उतना ही प्राचीनतम माना जाता है। तो आपको समझ में आ गया, सी बारह एवं सी चौदह की मात्रा जो है सामान्य जीवित वस्तु में जो है पाए जाते हैं। ठीक है, सी बारह तो वैसे भी कुछ नहीं होते, लेकिन सी चौदह जो है छह होने लगते हैं। जे अगर पूरी तरह से खत्म हो जाएगा तो और भी समझा जाएगा कि हाँ ये बहुत ही प्राचीन है। विभाजन के खिलाफ महात्मा गांधी की दलील क्या थी? जैसे कि आपको पता होगा आजादी होने से पहले ही अपना भारत जो है विभाजन के कगार पर आकर के पहुंच गया था, लेकिन महात्मा गांधी कभी नहीं चाहते थे कि अपना भारत कभी मतलब क्या हो, विभाजन हो। ठीक है, भारत का विभाजन हो। तो गांधी जी भारत के विभाजन की ओर घोर विरोधी थे। वे कहा कहते कहा करते थे कि भारत का विभाजन मेरी कब्र पर होगा, यानी हमेशा कहते थे। इनकी इच्छा थी कि भारत का राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता नियंत्रण बने रहे। पाकिस्तान बनाए जाने पर विरोध में उनकी दलीलें थी कि कैबिनेट मिशन के प्रस्तावों में वह बी, वह बीज मौजूद है जो इस देश को ऐसा मतलब महान बना देंगे जिससे कष्ट और दुख का नाम ना होगा। तो ये जो था यानी बिल्कुल विभाजन के बारे में यानी महात्मा गांधी जो है मतलब कभी नहीं चाहते थे। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर सात आपके स्क्रीन पे क्या कहलाता है कि हड़प्पा वासी द्वारा यानी विवाहित यानी सिंचाई के साधनों का उल्लेख करना है। देखिए जो हड़प्पा सभ्यता में जो है सिंचाई जो है लोग किस तरह करते थे। देखिए हड़प्पा वासी द्वारा जो है मुख्यतः नहर का यूज करते थे, कुआं का यूज करते थे, जल संग्रह करने वाले संस्थागत सिंचाई के रूप में यानी प्रयोग में लाया जाता था। तो पहले अफगानिस्तान में जो है सुदगाई नामक स्थल से यानी हड़प्पाई नहरों का यानी चिन्ह प्राप्त हुआ है। देखिए कहाँ से यानी अफगानिस्तान जो है सैदगुई नामक यानी स्थल से हड़प्पा हड़प्पाई नहरों का यानी चिन्ह प्राप्त हुआ है। हड़प्पा के लोग द्वारा यानी सिंचाई के लिए कुआं का भी इस्तेमाल किया जाता है, इसका भी जो है कुछ साक्ष्य मिला है। गुजरात के धोलावीरा नामक स्थान से तालाब मिला है, तो इससे ये पता चलता है कि वहां के लोग तालाब का भी इस्तेमाल करते थे कृषि सिंचाई के लिए, पानी के देने के लिए तथा जल संग्रह के लिए प्रयोग किया जाता था। तो ये साथ था यानी आप लोग का सारा पॉइंट बताए। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, अल्बेरूनी कौन था? देखिए आप लोग जो बच्चे लाइक नहीं किया, लाइक करके एक बार आप लोग जरूर शेयर करेंगे, ठीक है, अपने दोस्तों को। अल्बेरूनी कौन था, देखिए उसके संक्षिप्त का परिचय है। देखिए अल्बेरूनी का जन्म आधुनिक उज्बेकिस्तान में यानी ख्वारिज्म के पास बेरू नामक स्थान पर चार दिसंबर उन्नीस मतलब तिहत्तर ईस्वी को हुआ था, नौ सौ तिहत्तर ईस्वी को हुआ था। ख्वारिज्म के शिक्षा का एक यानी प्रमुख केंद्र था। मतलब कहाँ उसका जन्म हुआ था यानी ख्वारिज्म में, और वो एक शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। अल्बेरूनी ने अच्छी शिक्षा प्राप्त की और वो एक विद्वान के रूप में यानी प्रसिद्ध हो गया। कौन? यानी अल्बेरूनी, ठीक है। और वह जो है कई भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया और जिससे सीरिया, फारसी, हिब्रू तथा संस्कृत आदि भी मौजूद थे। गजनी ने भारत पर आक्रमण के समय ही यानी अल्बेरूनी भारत आ गया था। यानी जैसे यानी गजनी जिस टाइम जो है आक्रमण किया था भारत पर, उस टाइम जो है अल्बेरूनी भारत आ गया था। अल्बेरूनी ने भारत पर यानी अरबी भाषा में लगभग 20 पुस्तकें लिखी थी। किस भाषा में उसका पुस्तक है? अरबी भाषा में लिखी हुई है। लेकिन इन सब किताब उल हिंद तथा तहकीक हिंद एक बेजोर ग्रंथ है जो 70 वर्ष की आयु में सितंबर माह 1048 ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गया था। किसका यानी अल-बिरूनी का। तो ये जो है इसका यानी बिल्कुल परिचय था और अच्छे से अच्छी तरीके से आप लोग इसके बारे में नोट कर लीजिएगा, काफी आपको यहाँ से हेल्पफुल होंगे। तो डियर स्टूडेंट, I hope आज का क्लास आपको, उम्मीद करता हूँ कि आज का क्लास आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक करके जम करके अपने दोस्तों को साथ में शेयर करें। और आप लोग बताइए कि उन 50 ऑब्जेक्टिव में आप लोग को कितना यानी सॉल्व किए वो भी कमेंट करके बताना, और इन सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग यानी कितना सॉल्व किए ये भी आप लोग आप लोगों को बतानी है। तो प्लीज आप लोग ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों को शेयर करेंगे, ठीक है। तो चलिए गाइस, यहीं तक आज के क्लास को हम लोग एंड करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।